नमस्कार, राम राम। मैं आप सभी का आपके अपने परिवार में हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूँ। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय भीम साथी। दोस्तों, आज हम राजस्थान के भूगोल के बारे में बात करेंगे। राजस्थान के भूगोल में हमने टॉपिक के बात कर ली, राजस्थान की स्थिति विस्तार, राजस्थान की सीमाएं एवं राजस्थान की जो नदियाँ थी उसके ऊपर हमने विस्तार से बात कर ली और राजस्थान की मिट्टियाँ थी उसके ऊपर हमने विस्तार से बात कर ली। आज हम राजस्थान के भौतिक प्रदेश के ऊपर बात करेंगे। भौतिक प्रदेश मित्रों में कह सकते हैं राजस्थान के भूगोल का क्या है, रीढ़ की हड्डी कह सकते हैं, क्योंकि जब तक हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, जब तक हमारा भौतिक प्रदेश वाला कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, तब तक हमारे बाकी वाले जो टॉपिक है वो अधूरे है। क्योंकि मिट्टी का संबंध किससे है, भौतिक प्रदेश से है, नदियों का, जलवायु का, कह सकते हैं जो राजस्थान के जो सॉरी राजस्थान के भूगोल के अंदर जो भी मतलब टॉपिक दिए हुए खनिज वगैरह सब भी जो टॉपिक है उसका किसी न किसी प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से भौतिक प्रदेश से उसका क्या है, संबंध है। तो आज हम राजस्थान के भौतिक प्रदेश के बारे में विस्तार से बात करेंगे। उससे पहले एक मोटिवेशनल कोट, ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या खाक मजा है जीने में, बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में, आग लगी हो सीने में। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थककर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, एक दिन मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। पुनः आप सभी का आपके अपने परिवार में दिल खोलकर हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। जुड़े रहिए अंत तक। मैं आपको राजस्थान के भौतिक प्रदेश से संबंधित जो आपने पढ़ा था उससे ज़्यादा पढ़ाऊंगा, क्योंकि आपने तो अभी तक जो राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को पढ़ा है, राजस्थान के जो भौतिक प्रदेशों का वर्गीकरण आपने पढ़ा है वो वो पढ़ा है, किसका पढ़ा है, डॉक्टर तिवारी एवं हरिमोहन सक्सेन सक्सेनी का, सक्सेन जी का। लेकिन हम राजस्थान के जो भौतिक प्रदेश, जो राजस्थान के भौतिक प्रदेश का जो वर्गीकरण किया जा तीन जन तीन भागों में किया गया। भौतिक प्रदेश का जो वर्गीकरण किया जा राजस्थान के वो तीन भागों के अंदर, पहला डॉक्टर वी सी मिश्रा, बाद में बाद में आए डॉक्टर राम राममोहन रामलोचन सिंह। कौन आए? पहला है डॉक्टर, पहला है प्रोफेसर वी सी मिश्रा, उसके बाद में डॉक्टर रामचंद्र सॉरी रामलोचन सिंह और उसके बाद में डॉक्टर तिवारी एवं डॉक्टर हरिमोहन सक्सेना। इन तीनों ने राजस्थान के भौतिक प्रदेश को किन किस कितने कितने भागों में बांटा और किस किस के आधार, यानी बेस कौन सा है भाई, जलवायु का है या भौतिक उच्चावच है या मृदा है या मिट्टी है, किस प्रकार इन्होंने राजस्थान के भौतिक प्रदेश को विभाजित किया, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो पहले बात कर ले कि भौतिक प्रदेश क्या होता है, भौतिक प्रदेश होता क्या है। हमने हर जगह सुना कि भाई राजस्थान का भौतिक प्रदेश, भारत का भौतिक प्रदेश, विश्व का भौतिक प्रदेश, लेकिन ये भौतिक प्रदेश नाम की चीज क्या है, भौतिक प्रदेश नाम की चीज क्या है, इसकी पहली परिभाषा क्या है, इसके ऊपर हम बात करते हैं। उससे पहले बात करते हैं राजस्थान के भूगोल के बारे में कि राजस्थान का भूगोल है, हमारा आज का टॉपिक है क्या है, राजस्थान का भूगोल है। विस्तार से बात करते हैं राजस्थान का भूगोल। भूगोल, भूगोल यानी धरती कैसी है, गोल है। भू, भू का अर्थ क्या है, पृथ्वी, और गोल है, गोल है। गोल का अर्थ क्या है, गोल है। पृथ्वी कैसी है, गोल है। भूगोल, भूगोल में बात करेंगे हम राजस्थान के भौतिक प्रदेशों के ऊपर। उसके अंदर हमारी जो सर्वप्रथम बात करेंगे राजस्थान के, सॉरी भारत के क्या है, राजस्थान के, राजस्थान के भौतिक प्रदेश, भौतिक प्रदेश मैं तो मित्रों भौतिक प्रदेश किसे कहते हैं, पहले बात करते हैं भौतिक प्रदेश किसे कहते हैं, उसके ऊपर हम बात करते हैं। स्थल खंड, स्थल खंड यानी पृथ्वी, या कह सकते हैं स्थल खंड पर स्थित भौतिक उच्चावच। स्थल खंड, स्थल खंड यानी पृथ्वी कह सकते हैं, पृथ्वी पर स्थित भौतिक उच्चावच। भौतिक उच्चावच, भौतिक उच्चावच मतलब जैसे पहाड़ है, जैसे पठार है, मैदान है, मरुस्थल है आदि का किसी क्षेत्र विशेष से क्या करना, किसी क्षेत्र विशेष के संदर्भ में अध्ययन करना क्या कहलाता है, भौतिक प्रदेश कहलाता है। पुनः भूस्थल पर स्थित भौतिक प्रदेश, भूस्थित सॉरी भू भूस्थल पर स्थित भौतिक प्रदेश, सॉरी भूस्थल पर स्थित भौतिक उत्सावच, भौतिक उत्सावच जैसे, जैसे बात करें पठार है, मैदान है, मरुस्थल है आदि का किसी क्षेत्र विशेष में, किसी क्षेत्र विशेष के संदर्भ में अध्ययन करना क्या कहलाता है, भौतिक, भौतिक प्रदेश कहलाता है। एवं उसमें जलवायु है, मृदा है, वनस्पति की क्या पाई जाती है, एक रूपता पाई जाती है, एक रूपता पाई जाती है। मैं यहाँ पर लिख लेता हूं परिभाषा क्या, स्थल, स्थल, स्थल मंडल या भूस्थल पर कह सकते हैं, भूस्थल पर, भूस्थल पर स्थित, भूस्थल पर स्थित भौतिक उच्चावच, भौतिक उच्चावच, भौतिक उच्चावच यानी भौतिक उच्चावच का, भौतिक उच्चावच जैसे लगा सकते हैं, भौतिक उच्चावच किसे कहते हैं? जैसे मैदान है, ये भौतिक उच्चावच, जैसे पहाड़ है, जैसे पठार है एवं मरुस्थल, बात करते हैं मरुस्थल, सॉरी मरुस्थल आदि का, आदि का, आदि का किसी क्षेत्र विशेष से, किसी क्षेत्र विशेष के संदर्भ में, संदर्भ, संदर्भ में क्या करना, अध्ययन, अध्ययन करना, अध्ययन, अध्ययन, अध्ययन करना तथा, तथा एवं इसमें जिस या जलवायु, जलवायु, मृदा एवं वनस्पति, एवं वनस्पति, वनस, वनस्पति की एक रूपता पाई जाती है। क्या पाई जाती है? एक रूपता पाई जाती है। क्या पाई जाती है मित्रों? एक रूपता पाई जाती है। पुनः क्या बताया कि भूस्थल पर यानी पृथ्वी पर स्थित भौतिक उच्चावच, भौतिक उच्चावच हम किसे कहेंगे? जैसे हमारा भौतिक उच्चावच जैसे आ गया मरुस्थल, कौन सा? जैसे, जैसे आया हमारा पहाड़ है, कौन सा पहाड़ है, उसके बाद में हमारा पठार है, उसके बाद में हमारा जो मैदानी भाग है, उसके बाद में जो आया ना मरुस्थल है, इस सभी का अध्ययन किसी क्षेत्र विशेष से करना। क्या करना? किसी क्षेत्र विशेष से, किसी क्षेत्र विशेष से अध्ययन करना। एवं इसमें भी क्या होनी चाहिए? जलवायु, जलवायु, जलवायु की, वनस्पति की और मृदा की क्या पानी पाई जानी चाहिए? एक रूपता पाई जानी चाहिए। ये है भौतिक प्रदेश। जैसे, जैसे भारत के इसी प्रकार जैसे परिभाषा होती भारत के भौतिक प्रदेशों को, इसी प्रकार भारत के भौतिक प्रदेशों का वर्गीकरण किया जाता है। इसी प्रकार राजस्थान के भौतिक प्रदेशों का एवं इसी प्रकार विश्व के भौतिक प्रदेशों का क्या किया जाता है मित्रों? अध्ययन किया जाता है। तो पहला पॉइंट क्लियर होगा कि भौतिक प्रदेश क्या है, भौतिक प्रदेश क्या है। सबसे पहले भौतिक प्रदेशों के बारे में बात की हमने।
मैं तो, तो आशा करता हूँ आपने ये परिभाषा लिख ली होगी। उससे आगे हम बात करते हैं कि भौतिक प्रदेश, राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को या किसी भी क्षेत्र के जो भौतिक प्रदेश होते हैं उसको किस प्रकार व्यवस्थित किया जाता है, यानी किस प्रकार उसको अलग अलग भागों में बांटा जाता है, अलग अलग भागों में बांटा जा सकता है, उसका आधार क्या है, उस प्रकार हम बात करेंगे कि राजस्थान के भी भौतिक प्रदेश है, इसको कितने भागों में बांटा गया, किन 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 किन्हों ने बांटा था और इसका आधार क्या था, उसके ऊपर हम बात करेंगे। पहले किसने बांटा था, तो पहले बात करते हैं, पहले आपने नाम सुना होगा राजस्थान के भौतिक प्रदेशों में। अगर पहली बात करें तो उन्होंने पहला बांटा था हमारा वी सी मिश्रा जी ने। किसने बांटा था? वी सी मिश्रा ने, जिसका पूरा नाम विनोद चंद्र मिश्रा है। क्या है? विनोद चंद्र मिश्रा, विनोद चंद्र मिश्रा है। तो पहले हम वर्गीकरण की बात करते, क्या करते? वर्गीकरण की बात करते हैं। भौतिक भौतिक प्रदेशों भौतिक प्रदेशों का वर्गीकरण, वर्गीकरण यानी कितने भागों में बांटा था राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को या विश्व के या भारत के भौतिक प्रदेशों को, मतलब किसके कितने भागों के अंदर बांटा जाता है और किस प्रकार बांटा जाता है, ये क्या कहलाता है? वर्गीकरण कहलाता है। तो हम राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को सर्वप्रथम सर्वप्रथम राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को उन्नीस सौ उन्नीस सौ सड़सठ के उन्नीस सौ उनसठ के अंदर उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर एक एक प्रोफेसर थे जिसका नाम वी सी मिश्रा। कौन थे? वी सी मिश्रा जी। कौन थे? वी सी मिश्रा जी। वी सी मिश्रा, आपने नाम सुना होगा वी सी मिश्रा, जिसे क्या कहते हैं? विनोद चंद्र मिश्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? विनोद चंद्र मिश्रा जी कहते हैं, विनोद चंद्र मिश्रा जी। इन्होंने सर्वप्रथम इन्होंने सर्वप्रथम राजस्थान के भौतिक प्रदेशों का अध्ययन किया, राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को अध्ययन किया और इन्होंने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है राजस्थान का भूगोल, जिसका क्या नाम है? राजस्थान का भूगोल। और इस राजस्थान के भूगोल के अंदर जो राजस्थान के भौतिक प्रदेश है, इस राजस्थान के भौतिक प्रदेशों का क्या किया? वर्गीकरण किया। राजस्थान के भौतिक प्रदेशों का वर्गीकरण किया, किसके आधार पर किया? इन्होंने किया स्थल स्वरूप, जैसे भाई पहाड़ी का है तो पहाड़ी का अलग, उसके बाद में जैसे पठार है तो पठारों का अलग, उसके बाद में मरुस्थल है तो मरुस्थल का भी क्या किया, अलग किया। उससे आगे इन्होंने और भी जलवायु के आधार पर किया कि भाई पश्चिमी राजस्थान की जलवायु कैसी है, मरुस्थल की जलवायु कैसी है और पूर्वी राजस्थान की जलवायु कैसी है। इस प्रकार जलवायु के आधार पर भी राजस्थान को बांटा, उसके बाद सिंचाई के आधार पर भी राजस्थान के बांटा, और उसके बाद में औद्योगिक विकास, यानी किस क्षेत्र के अंदर औद्योगिक विकास ज़्यादा हो रहा है, किस क्षेत्र के अंदर औद्योगिक विकास नहीं हो रहा, इस सभी का, इस सभी को औसत मानते हुए प्रोफेसर वी सी मिश्रा ने राजस्थान के भौतिक प्रदेश को, राजस्थान के भौतिक प्रदेश को सात भागों के अंदर बांटा। कितने भागों के अंदर बांटा? सात भागों के अंदर बांटा। और इन कहीं आपने लिखा दे, लिखा देखा होगा कि राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को वीसी मिश्रा जी ने उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में क्या करा, विभाजित किया। लेकिन ये आपको, ये आपकी गलतफहमी है। उन्नीस सौ अड़सठ में इन्होंने पुस्तक, उन्नीस सौ छियासठ में इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी। पुस्तक का नाम है राजस्थान का, राजस्थान का भूगोल। क्या है? राजस्थान का भूगोल पुस्तक है। और इस पुस्तक का प्रकाशन कब हुआ था? उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था। उन्नीस सौ अड़सठ में नेशनल, नेशनल, नेशनल बुक ट्रेड के द्वारा, बुक ट्रेड जो book trade, national book trade, ये नेशनल बुक ट्रेड जो बुक किताबें होती है, इस किताबों का क्या करती है, प्रकाशन करती है। तो उस, उसके द्वारा जो राजस्थान का भूगोल पुस्तक है, इस पुस्तक का क्या हुआ, प्रकाशन हुआ। और प्रकाशन किसके द्वारा किया गया, नेशनल बुक ट्रेड द्वारा। तो ये बात आपको समझ में आ गई किसके आधार पर, जलवायु, उसके बाद आगे भौतिक एक रूप, भौतिक मतलब क्या था, भौतिक स्वरूप है उस प्रदेश का, किस प्रकार औद्योगिक विकास हो रहा है उस प्रदेश में, किस प्रकार की कृषि है और किस प्रकार की जलवायु है, इसके आधार पर बात करते हुए प्रोफेसर वीसी मिश्रा जी ने राजस्थान के भौतिक प्रदेश को सात भागों में बांटा। कौन कौन से, आगे बात करेंगे। तो यहाँ तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आगे बात करते हैं। यहाँ तक लिख लेते हैं, क्या कर लेते हैं, यहाँ तक लिख लेते हैं क्योंकि महत्वपूर्ण है, ये भी बात महत्वपूर्ण है। आपने पढ़ा होगा, आपने सिर्फ किसका पढ़ा होगा, आपने पढ़ा होगा डॉक्टर तिवारी एवं हरिमोहन सक्सेना, सक्सेना का। लेकिन मैं आपको आज राजस्थान के भौतिक प्रदेश है, राजस्थान के जो भौतिक प्रदेश है उसका वर्गीकरण व्यक्तियों, तीन व्यक्तियों द्वारा, चार व्यक्तियों द्वारा किया गया था, उसके ऊपर हम बात करेंगे कि पहला, पहला भौतिक प्रदेश। तो बात करते हैं सर्वप्रथम, सर्वप्रथम राजस्थान के, राजस्थान के भौतिक प्रदेशों का वर्गीकरण प्रोफेसर वी सी या विनोद चंद्र लिख सकते हैं, विनोद चंद्र मिश्रा। मिश्रा आपने लिखा हुआ देखा होगा वी सी मिश्रा, उसी का ही शॉर्ट नाम है, इसी का ही शॉर्ट नेम है, शॉर्ट नाम वी सी मिश्रा साइड में लिख लेते हैं। कोई विद्यार्थी कहेगा सर ये आपने क्या लिखा, ये तो हमने कभी पढ़ा ही नहीं। तो वी सी मिश्रा जी है, कौन है? वी सी मिश्रा जी। वी सी मिश्रा जी ने कब किया? उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियासठ के छियासठ के अंदर एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है राजस्थान का राजस्थान का भूगोल। क्या है? राजस्थान का भूगोल है। इस राजस्थान के भूगोल के अंदर भूगोल के अंदर राजस्थान के राजस्थान को राजस्थान को राजस्थान के जो भौतिक प्रदेश है, राजस्थान के भौतिक तो ना दे तो थोड़ा एक बार लेन बरंटो है तो तो इसके अंदर बात करते हैं कि राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को कितने भागों में बांटा? सात भागों के अंदर बांटा। सात भागों के अंदर राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को, भौतिक प्रदेश को बांटा। उसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन इसका आधार क्या है? पहले आधार तो है, किसके आधार पर बांटा है? आधार, आधार के ऊपर बात करें। आधार, आधार इंपॉर्टेंट है, आधार इंपॉर्टेंट है। अगर किसी भी भौतिक प्रदेश का अगर वर्गीकरण करना है, वर्गीकरण करना है तो उसमें जो महत्वपूर्ण होगा उसका आधार होगा। जैसे भी किसी क्षेत्र में जलवायु है, वनस्पति है, मृदा है, तो जो आधार माना था वो आधार कौन सा है? आधार के ऊपर बात करें तो स्थल एक रूपता, स्थल एक रूपता, स्थल एक रूपता मतलब उच्च क्षेत्र की किस प्रकार बनावटी है, बनावटी, बनावटी, कृषि एक रूपता, स्थल एक रूपता, स्थल स्वरूप, स्थल स्वरूप, स्थल स्वरूप के बाद में आगे बात करें कृषि एक रूपता, कृषि स्वरूप, कृषि स्वरूप, कृषि स्वरूप के बाद में जलवायु और जलवायु के बाद में औद्योगिक कृषि, औद्योगिक विकास, जलवायु, जलवायु के बाद में औद्योगिक एवं औद्योगिक विकास, औद्योगिक, औद्योगिक विकास, कौन सा सर? औद्योगिक विकास। तो इसी चार जो, जो मतलब किसके आधार पर बांटा, तो ये चार तथ्य, ये चार जो पॉइंट है, इस चार पॉइंटों के ऊपर बांटा। कौन सा? देखा कि इस प्रदेश की जलवायु कैसी है, इस प्रदेश की, इस प्रदेश का भौतिक स्वरूप कैसा है, इस प्रदेश के अंदर किस प्रकार औद्योगिक विकास हो रहा है और किस प्रकार की कृषि है। इस तीनों का ही रूप लेकर, इस तीनों को ही लेकर इन्होंने राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को सात भागों में बांटे। वो भौतिक प्रदेश सात कौन कौन थे उसके ऊपर हम बात करते हैं कि कौन कौन से भौतिक प्रदेश हैं।
बात करते हैं कि सात भाग कौन कौन से हैं, सात भाग कौन कौन से हैं। तो पहला भाग आप लिख लो, पहला भाग नहरी क्षेत्र, नहरी प्रदेश। नहरी प्रदेश कौन सा? यानी वह प्रदेश जहां पर नहरों से सिंचाई होती है, वह प्रदेश जहां पर नहरों से सिंचाई होती है। और नहरों से सिंचाई कहाँ कहाँ होती थी प्राचीन समय में? देखा था जो पहले जब इन्होंने राजस्थान के भौतिक प्रदेश को बांटा था उस टाइम नहरों से सिंचाई कहाँ होती थी? हनुमानगढ़ में, हनुमानगढ़ में और श्री गंगानगर, और श्री श्री गंगानगर। मुख्यतः इस प्रदेश को क्या कहते हैं? नहरी क्षेत्र कहते हैं, नहरी क्षेत्र कहते हैं। लेकिन इन्होंने बीकानेर का जो पश्चिमी भाग है, जो बीकानेर का जो पश्चिमी भाग, सॉरी बीकानेर का ही जो बीकानेर का जो पश्चिमी भाग है एवं जैसलमेर का उत्तरी भाग है, जो जैसलमेर का उत्तरी भाग एवं बीकानेर का पश्चिमी भाग है, कौन सा? बीकानेर का जो पश्चिमी भाग है, इसके अंदर पश्चिमी भाग, बीकानेर का पश्चिमी भाग प्लस उत्तरी भाग, जो जैसलमेर का उत्तरी भाग यानी जैसलमेर का जो ऊपर वाला भाग है, उत्तरी उत, उत्तरी भाग किसका है? सॉरी उत्तरी भाग किसका है? बीकानेर का है। बीकानेर और जैसलमेर का कौन सा भाग है? उत्तरी भाग। इन्होंने जो नहरी क्षेत्र बताया वो नहरी क्षेत्र किस प्रदेश को बताया? अरे हनुमान, हनुमानगढ़ जिला पूरा, उसके बाद श्री गंगानगर पूरा, और जो बीकानेर का पश्चिमी भाग है, बीकानेर का जो ये वाला ऊपर बीकानेर का जो पश्चिमी भाग है उस पश्चिमी भाग को एवं जैसलमेर का उत्तरी भाग, जैसलमेर का जैसलमेर का उत्तरी भाग, क्योंकि यहाँ पर कौन सी नहर है? यहाँ पर इंदिरा गांधी नहर चल रही है। इंदिरा गांधी नहर चल रही है, कहाँ पर आती है? जैसलमेर में भी इंदिरा गांधी नहर आती है। तो जहां पर नहरों से सिंचाई की जाती है उस प्रदेश को नहरी प्रदेश का, और सर्वाधिक राजस्थान में नहरों से सिंचाई कहाँ होती है? सर्वाधिक राजस्थान में नहरों से सिंचाई होती है श्री गंगानगर में होती है। कहाँ होती है? श्री गंगानगर में होती है, श्री गंगानगर में होती है। उसके बाद अगर वर्षा की बात करें, जलवायु की बात करें, वर्षा जब पंद्रह सेमी से पंद्रह सेमी से बीस सेमी के मध्य होती है, सेमी के मध्य जहां पर वर्षा होती है उस प्रदेश को इन्होंने कहा नहरी क्षेत्र। कौन सा कहा? नहरी क्षेत्र, नहरी क्षेत्र, सॉरी पच्चीस है। कौन सा कहा इन्होंने? कौन सा कहा? नहरी क्षेत्र कहा। तो पहला हमारा प्रदेश क्लियर हो गया, कौन सा प्रदेश? नहरी क्षेत्र प्रदेश। कौन सा? नहरी क्षेत्र प्रदेश। उसके बाद दूसरा आता है हमारा पश्चिमी शुष्क प्रदेश, पश्चिमी शुष्क शुष्क प्रदेश, शुष्क। दूसरा आता है हमारा पश्चिमी पश्चिमी शुष्क शुष्क प्रदेश, पश्चिमी शुष्क दूसरा आता है हमारा पश्चिमी शुष्क प्रदेश। कौन सा? पश्चिमी शुष्क प्रदेश। और इस पश्चिमी शुष्क प्रदेश में जैसलमेर, जैसलमेर के बाद बाड़मेर, जैसलमेर और जैसलमेर के बाद बाड़मेर, बाड़मेर के बाद हमारा आता है जो ये उत्तर पश्चिमी वाला है, सिरोही वाला इलाका, उसके बाद पश्चिमी जोधपुर, नागौर और दक्षिण पूर्वी बीकानेर। ये इतना इसके अंदर नागौर, नागौर का जो, नागौर का जो, और जो पश्चिमी दक्षिण दक्षिण पूर्वी वाला जो नागौर का इलाका है वो नागौर का इलाका आता है। उसके बाद में, उसके बाद में जो पश्चिमी जोधपुर है वो पश्चिमी जोधपुर इसके अंदर इंक्लूड होता है। उसके बाद में इम्पोर्टेंट नहीं है लेकिन इसका इतना आप ध्यान रखा है। बाड़मेर, बाड़मेर पूरा आता है, यहाँ पर लिख लेते। उसके बाद में, उसके बाद में बीकानेर, जो बीकानेर वाला पश्चिमी भाग तो चला गया। उसके बाद में भाग कौन सा बचा? पूर्वी बचा, पूर्वी, दक्षिण पूर्वी बीकानेर, दक्षिणी पूर्वी, दक्षिणी पूर्वी बीकानेर। उसके बाद जो पश्चिमी जोधपुर था वो पश्चिमी जोधपुर, पश्चिमी, पश्चिमी जोधपुर, पश्चिमी जोधपुर के बाद दक्षिण पूर्वी, दक्षिण पूर्वी बीकानेर हो गया, पश्चिमी जोधपुर हो गया। उसके बाद आता है हमारा पश्चिमी नागौर, पश्चिमी नागौर, पश्चिमी नागौर क्षेत्र बताया। कौन सा? पश्चिमी नागौर क्षेत्र। और यहाँ से भी यहाँ वर्षा पच्चीस पंद्रह सेमी से पच्चीस सेमी के मध्य वर्षा होती है, उस प्रदेश को कौन, कौन सा प्रदेश कहते हैं? शुष्क मरुस्थल प्रदेश, सॉरी शुष्क, पश्चिमी शुष्क प्रदेश कहते हैं। उसके बाद में तीसरा प्रदेश आता हमारा अर्ध शुष्क प्रदेश, अर्ध शुष्क प्रदेश। कौन सा प्रदेश मित्रों? अर्ध शुष्क प्रदेश। इन्होंने अर्ध शुष्क प्रदेश कौन से कौन से प्रदेश को कहा है? जहां पर चूरू, झुंझुनू, नागौर, जोधपुर और पाली जिले आते हैं। जहां पर यानी पूरा शेखावाटी क्षेत्र भी कह सकते हैं। कौन से कौन से क्षेत्र के अंदर इन्होंने ले लिया? अर्ध शुष्क के अंदर ले लिया। जैसे चूरू, झुंझुनू, उसके बात करें सीकर और नागौर का जो एरिया बचा था वो नागौर, नागौर के बाद, नागौर के बाद जोधपुर, पाली और जालोर। नागौर के बाद जोधपुर भी इन्होंने ले लिया, जोधपुर और पाली और जालोर का एरिया इन्होंने किस भाग के अंदर बताया? इन्होंने बताया, इन्होंने बताया मतलब अरावली के जो निकटतम जिले थे, अरावली यहाँ से गुजरती है, कहाँ से गुजरती है? राजस्थान के यहाँ से गुजरती है। तो, तो यहाँ देखो सुरु भी अरावली, अरावली को स्पष्ट करता है, सुरु, सुरु भी, सुरु भी अरावली को स्पष्ट करता है। फिर यहाँ पर नागौर है, सीकर है, पाली है, जोधपुर है और जालोर है, जोधपुर है, जालोर। सिरोही को हम नहीं लेंगे क्योंकि सिरोही को हम लेंगे अरावली के अंदर। उसके बाद में इन्होंने बाद में तीसरे चौथे भाग में बांटा और चौथा भाग था अरावली पर्वतीय प्रदेश। कौन सा था? अरावली पर्वतीय प्रदेश, पर्व पर्वतीय प्रदेश, अरावली पर्वतीय प्रदेश, यानी अरावली पर्वतीय प्रदेश जैसे हम जिले बात करें, पाली है, राजसमंद है, सिरोही है, उदयपुर है। इसके अंदर पूर्वी पूर्वी पाली, उसके बाद सिरोही, उसके बाद उदयपुर, उसके बाद राजसमंद, उसके बाद राजसमंद राजसमंद। तो ये जो मुख्यतः जिले हैं जिले हैं, ये जिले किसके अंदर आते हैं? ये जिले आते हैं हमारे, ये जिले जिले हमारे आते हैं किसके अंदर आते हैं? अरावली प्रदेश के अंदर आते हैं। किस प्रदेश के अंदर आते हैं? अरावली प्रदेश के अंदर ये मुख्यतः हमारे जिले आते हैं। तो उससे आगे और स्वत पांचवा इन्होंने बांटा था, पांचवा बांटा था इन्होंने दक्षिण पूर्वी कृषि, यानी सॉरी पूर्वी कृषि क्षेत्र, पूर्वी कृषि कृषि क्षेत्र, पूर्वी कृषि क्षेत्र। और छठा बांटा था इन्होंने दक्षिणी पूर्वी दक्षिणी पूर्वी कृषि क्षेत्र, दक्षिणी पूर्वी कृषि क्षेत्र। और सातवां था, सातवां सातवां था संबल बीहड़। कौन सा था? संबल बीहड़, संबल बीहड़, संबल बीहड़ क्षेत्र, संबल बीहड़ क्षेत्र। यानी पूर्वी अरावली क्षेत्र, जैसे पूर्वी पूर्वी हमारे कौन कौन से जिले आते हैं? जैसे जयपुर है, अलवर है, अजमेर है, भीलवाड़ा है, जयपुर है, सॉरी जयपुर है हमारा। इसके अंदर जो पूर्वी पूर्वी कृषि क्षेत्र के अंदर हमारा जैसे जयपुर है, अलवर है, भरतपुर है। उसके बाद बात करें भीलवाड़ा, दौसा और नाग, भीलवाड़ा दौसा और भीलवाड़ा दौसा और नाग के बाद में टोंक, कौन सा? टोंक। तो यहाँ पर जहाँ जहाँ पर वर्षा कितनी होती है, साठ सेमी से अधिक वर्षा होती है, उस प्रदेश को इन्होंने बांटा पूर्वी में। और उसके बाद में उसके बाद में जहां वर्षा साठ से सौ के मध्य होती है, साठ से सौ के मध्य होती है, उस क्षेत्र को इन्होंने बांटा दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में, दक्षिणी पूर्वी कृषि क्षेत्र के अंदर बांटा, दक्षिण पूर्वी। और अरावली में जहां पर वर्षा होती है पचास पचास से साठ सेमी के मध्य, पचास से पचास से साठ सेमी के मध्य होती है। तो ये थी हमारी, ये थी इन्होंने पहले नहरी क्षेत्र, नहरी क्षेत्र में कौन कौन से जिले आए बात कर ली, उसके बाद शुष्क प्रदेश, शुष्क प्रदेश के ऊपर बात कर ली, उसके बाद अर्ध शुष्क प्रदेश। मित्र जिले आपको याद ना रहे तो कोई भी नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन जो ये प्रदेश है, ये प्रदेश आपको अच्छी तरह रटे हुए होने चाहिए, अच्छी तरह रटे हुए होने चाहिए। एग्जाम के अंदर पचास प्रश्न पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा प्रदेश Doctor professor doctor sorry professor VC Mishra ji ने दिया था, सॉरी राजस्थान के भौतिक प्रदेश को बांटा था या नहीं बांटा था, कौन सा प्रदेश है या नहीं है इसके अंदर, तो ये आपको याद रखने, ये आपको याद रखने। और छोटे बड़े एग्जामों में इतना ही पूछा जाए कि राजस्थान के सर्वप्रथम राजस्थान के भौतिक प्रदेश को किन्होंने विभाजित किया था, कब किया था और किस किस के आधार पर किया था और कितने प्रदेश है। तो ये थे हमारे doctor professor sorry professor VC Mishra ji ने। प्रोफेसर वीसी मिश्रा जी ने पहली बात करें, पहला कौन सा प्रदेश है? पहला नहरी क्षेत्र है, नहरी क्षेत्र जहां पर नहरों से सिंचाई की जाती है। उसके बाद में, उसके बाद में कौन सा प्रदेश है हमारा? उसके बाद में है हमारा पश्चिमी शुष्क मरुस्थल, पश्चिमी शुष्क मरुस्थल। उसके बाद में, उसके बाद में हमारा अर्ध शुष्क, अर्ध शुष्क है, अर्ध शुष्क प्रदेश है। उसके बाद में है अरावली, चौथे नंबर पर अरावली। और पांचवें नंबर, पांचवें नंबर, नंबर पर है पूर्वी क्षेत्र, पूर्वी कृषि क्षेत्र। उसके बाद में दक्षिण पूर्वी क्षेत्र, दक्षिण पूर्वी क्षेत्र, दक्षिण पूर्वी क्षेत्र। और उसके बाद में है चंबल बीहड़, चंबल बीहड़, जहां पर चंबल नदी बहती है। तो मित्रों ये थे हमारा। बात करते हैं दूसरे वर्गीकरण के ऊपर, राजस्थान के दूसरे वर्गीकरण। दूसरा वर्गीकरण किया, वर्गीकरण किया, किया था किसने किया था? डॉक्टर, डॉक्टर राम लोचन, लोचन, डॉक्टर राम लोचन सिंह ने किया था। किसने किया था? डॉक्टर राम लोचन सिंह ने किया था। किसने किया था? डॉक्टर राम लोचन का वर्गीकरण, वर्गीकरण। तो इन्होंने वर्गीकरण कब किया था? सन 1971 में किया था। राजस्थान के भौतिक प्रदेशों का वर्गीकरण कब किया था? सन 1971 में किया था। और इन्होंने राजस्थान के भौतिक प्रदेश को, राजस्थान के भौतिक प्रदेश को तीन भागों के अंदर बांटा। कितने भागों के अंदर बांटा? तीन भागों के अंदर बांटा, तीन भागों के अंदर बांटा। वो तीन भाग कौन कौन से हैं? पहला था इन्होंने बांटा वृहद राजस्थान, वृहद, वृहद प्रदेश, सॉरी वृहद प्रदेश। उसके बाद में दूसरे लघु प्रदेश, लघु प्रदेश। और उसके बाद में हमारा तीसरा आता है हमारा उप प्रदेश, उप प्रदेश। तो इन्होंने जो वृहद प्रदेश बताए वो वृहद प्रदेश कौन कौन से वृहद प्रदेश बताया है? अरावली प्रदेश को इन्होंने क्या बताया? वृहद प्रदेश बताया। उसके बाद में दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश, जो दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश थे इनको इन्होंने क्या बताया? वृहद प्रदेश। लघु में पश्चिमी मरुस्थल बताया है, पश्चिमी, मरुस्थल, और उसके बाद में बताया है पश्चिमी राजस्थान को। किसको बताया? पश्चिमी, पश्चिमी राजस्थान, पश्चिमी राजस्थान को बताया है इन्होंने। और उसके बाद में जो उप प्रदेश है वो उप प्रदेश कितने बताए हैं इन्होंने? उप प्रदेश के बारह भाग बताइए, बारह भाग इन्होंने बताए नहीं है। पुनः एक बार हरिमो जो राम लोशन सिंह का है, राम लोशन सिंह ने राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को कितने भागों के अंदर बांटा? तीन भागों के अंदर बांटा। वृहद जो सबसे बड़े सबसे बड़े थे उन्होंने उन्हें उन्होंने क्या क्या किया? वृहद प्रदेश। उसके बाद में लघु थे उनको कहा लघु प्रदेश। और उसके बाद में जो सबसे छोटे प्रदेश है उस प्रदेशों को उप प्रदेश का। वृहद प्रदेश के अंदर इन्होंने राजस्थ जो राजस्थान के अरावली पर्वतीय प्रदेश है और उसके बाद में जो दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश है इनको कहा। उसके बाद में लघु लघु प्रदेशों में पश्चिमी राजस्थान को, पूरे पश्चिमी राजस्थान जो बेल्ट है उस बेल्ट को कहा। और और एक कहा राजस्थान के जो पश्चिमी मरुस्थल है जहां पर मरुस्थल का विस्तार है वो जिलों को कहा। उसके बाद में लघु प्रदेश इन्होंने कितने बताए? बारह बताए हैं। अब राजस्थान के हम वर्गीकरण के ऊपर बात करते हैं। अब तीसरा वर्गीकरण, तीसरा वर्गीकरण जो इम्पोर्टेंट है, जो आप और हम सब पढ़ते आ रहे हैं, आप और सब आज तक हम राजस्थान के जो भौतिक प्रदेश को पढ़ते आ रहे हैं वो कौन सा प्रदेश है राजस्थान का? सॉरी, वो राजस्थान के भौतिक प्रदेश का तीसरा वर्गीकरण है। कौन सा वर्गीकरण है? तीसरा वर्गीकरण है। वो किसने किया था उसके ऊपर बात करते हैं। तो बात करते हैं तीसरा वर्गीकरण। तीसरा वर्गीकरण किसने किया था? डॉक्टर तिवारी ने। डॉक्टर तिवारी एवं हरिमोहन सक्सेना, हरिमोहन सक्सेना जी ने, सक्सेना का वर्गीकरण। अपने मित्रों दावे के साथ कह सकता हूं कि आपने ऐसा नहीं पढ़ा होगा यूट्यूब पर, यूट्यूब पर आपने ऐसा नहीं पढ़ा होगा। इतना डिटेल से यूट्यूब पर कोई पढ़ाता नहीं, इतना डिटेल से यूट्यूब पर मैं दावे के साथ कह सकता हूं आपको किसी ने भी नहीं पढ़ाया होगा सिवाय मेरे। उसके बाद बात करें कि इन्होंने राजस्थान के भौतिक प्रदेश को किसके आधार पर माना। भाई हम पढ़ते हैं तो कोई आधार तो होगा। इन्होंने किस आधार पर राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को बांटा? तो इन्होंने जलवायु, जलवायु के बाद में इन्होंने बांटा इन भौतिक उच्चावच और नदी बेसिन। जलवायु यानी किस क्षेत्र की किस प्रकार जलवायु है, कैसी जलवायु है। उसके बाद में भौतिक उच्चावच यानी पहाड़ियाँ कैसी हैं, मैदान कैसे है, मरुस्थल कैसे है। उसके बाद में नदी बेसिन, कौन सी नदी इस कौन सी किस क्षेत्र के अंदर बहती है, यहाँ से कौन सी नदी निकलती है, मतलब नदी भौतिक सॉरी नदी जलवायु, नदी जलवायु एवं भौतिक उच्चावच, इस तीनों का ही बेस मानते हुए, इन तीनों का ही बेस मानते हुए डॉक्टर तिवारी ने एवं हरिमोहन सक्सेना ने राजस्थान के भौतिक प्रदेशों में, राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को चार भागों के अंदर बांटा, चार भागों के अंदर बांटा। और इन्होंने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है राजस्थान का, राजस्थान का प्रादेशिक भूगोल। क्या है? राजस्थान का प्रादेशिक भूगोल और राजस्थान का प्रादेशिक भूगोल, उसके अंदर हम बात करते हैं। तो बात करें इन्होंने कब किया था राजस्थान के भौतिक प्रदेश का विभाजन, तो उन्नीस सौ सतानवे के अंदर इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी राजस्थान का, राजस्थान का प्रादेशिक, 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 प्रादेशिक विभा, प्रादेशिक भूगोल है, राजस्थान का प्रादेशिक भूगोल, राजस्थान का प्रादेशिक भूगोल ये पुस्तक है। इस पुस्तक में इन्होंने राजस्थान के, राजस्थान के, राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को चार भागों में बांटा। चार भागों के अंदर पहला पश्चिमी मरुस्थल, पश्चिमी मरुस्थल, पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश या पश्चिमी मरुस्थल प्रदेश। उसके बाद में दूसरा अरावली पर्वतीय प्रदेश, पर्वतीय प्रदेश, और उसके बाद में आता है तीसरा हमारा दक्षिण पूर्वी, उसके बाद में पूर्वी मैदानी भाग, पूर्वी मैदानी भाग या मैदानी प्रदेश कह सकते हैं। उसके बाद में आता है दक्षिण, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश, दक्षिण, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश, दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश जिसे हाड़ौती प्रदेश कह सकते हैं। मतलब ये राजस्थान के जो प्रदेश है, इस प्रदेशों को इन्होंने बांटा है। पहला बताया इन्होंने पश्चिमी राजस्थान, पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, अरावली, और उसके बाद में पूर्वी मैदानी भाग, पूर्वी मैदानी प्रदेश, उसके बाद है दक्षिण पूर्वी मैदानी प्रदेश। तो इन्होंने आधार क्या माना था, किस आधार पर बात की, किस आधार पर, तो इन्होंने आधार माना था, जो बेस माना था वो कौन सा है, आधार। आधार में बात करें तो जलवायु, भौतिक उच्चावच, उच्चावच, उच्चावच का मतलब हमने बात की थी, जैसे पर्वत है, पहाड़ी है, मरुस्थल है। उसके बाद में इन्होंने एक और बांटा था जिसका नाम है नदी बेसिन। क्या है? नदी बेसिन, नदी बेसिन, नदी बेसिन। तो मित्रों ये थे हमारे राजस्थान के, क्या थे राजस्थान के, राजस्थान के भौतिक प्रदेश के हमने परिचय के बारे में बात की कि भौतिक प्रदेश किसे कहते हैं। उसके बाद में राजस्थान के भौतिक प्रदेश को कितने भागों में विभाजित किया। उसके बाद में राजस्थान के भौतिक प्रदेशों का वर्गीकरण देखा। पहला वर्गीकरण किया था हमने देखा था doctor sorry professor V C Mishra ji ने राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को सात भागों के अंदर विभाजित किया। उसके ऊपर हमने विस्तार से बात की। उसके आगे हमने बात की राजस्थान की जो डॉक्टर रामचंद्र रामलोचन सिंह ने उन्नीस सौ इकहत्तर में राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को तीन भागों के अंदर विभाजित किया, वृद्ध प्रदेश, लघु प्रदेश एवं उप प्रदेश। उसके बाद में डॉक्टर तिवारी सर एवं हरिमोहन सक्सेना ने राजस्थान के भौतिक प्रदेशों को उन्नीस सौ चौरानवे में चार भागों के अंदर विभाजित किया। अरावली सॉरी पहला मरुस पश्चिमी मरुस्थल, अरावली प्रदेश, पूर्वी मैदानी पूर्वी मैदानी भाग, उसके बाद में दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश। तो ये थे हमारे राजस्थान के भौतिक प्रदेश। यहाँ तक हमने राजस्थान के भौतिक प्रदेशों के वर्गीकरण के ऊपर बात कर ली थी और कल बात करेंगे हम पश्चिमी मरुस्थल के ऊपर विस्तार से, विथ कॉन्सेप्ट कल विस्तार से बात करेंगे। तो कल वीडियो देखना ना भूले। अगर आपको मेरा ये प्रयास अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मैं आपको वीडियो में नहीं कहता हूँ, मैं वीडियो के अंत में कहता हूँ, अगर आपको पसंद आए मेरी मेहनत तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलेंगे तुरंत ही अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। राम राम और अंत में जय हिंद।